अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back my YouTube. आज का नेक का design बहुत ही खूबसूरत सा और आसान तरीके के साथ बनाना सिखाऊंगी। टिप्स एंड ट्रिक्स भी आप लोग के साथ इसमें मैं शेयर करूंगी। तरीका आप लोग को पता है मेरा बहुत ही आसान है नेकलाइन बनाने का, और उसके अलावा इसमें आज मैंने और भी आसान कर दी है इसकी कटिंग। अलग से आपको कटिंग नहीं करनी पड़ेगी। एक साइड से गले को हम पहले कटिंग करें, बाद में दूसरी साइड से ये इकट्ठा ही गला हम कटिंग करेंगे। बनाने का तरीका वाकई ही आसान है। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। चले वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने एक जॉइंट लेस ले ली है जो कि कुछ इस तरह से है। उसके बाद मैंने एक चौड़ी लेस ली है। इसमें टोटल हम लेस तीन तरह की यूज़ करेंगे और ये है एक बारीक लेस, वन साइडेड लेस ना, मिल्की लेसेस का यूज़ करूँगी और इस तरह इस कपड़े पे मैं डिज़ाइनिंग करने वाली हूँ। और सबसे पहले मैंने चेपी बुकरम ले ली। इसकी जो चौड़ाई है वो साढ़े पाँच इंच है और लंबाई इसकी सोलह इंच, साढ़े सोलह इंच में भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही है, दो सूतर तकरीबन। उसके बाद गले का निशान लगाया साढ़े तीन इंच और चौड़ाई का चौड़ाई का साढ़े तीन इंच का लगाया, लंबाई का लगाया छः इंच का निशान। और उसके बाद इस तरह से चौरस बॉक्स बनाने के बाद अच्छे से राउंड शेप दे ली हमने। हल्के हाथ से दे लेंगे, जब हमें लगे कि हमारी राउंड शेप अच्छी आ गई उसके बाद इसको डार्क कर लेंगे। तो उसके बाद हमने मेजरमेंट ले लेनी है अपनी ज्वाइंट लेस की। ज्वाइंट लेस की जो मेजरमेंट आई है वो हाफ इंच में तकरीबन दो सूतर कम है ना। उसके बाद सेम उसी तरह ही हमने टोटल जो स्लिट की लेंथ ली है वो दस इंच ली है और इस तरह से हमने हाफ इंच में दो सूतर का मार्जिन रखते हुए इसको अच्छे से स्लिट पे निशान लगा लेंगे। अच्छा, ये लीव्स कट किया हुआ है हार्ड पेपर के ऊपर, दो इंच इसकी लंबाई और एक इंच इसकी चौड़ाई है। सेम इक्वल साइज से ऊपर नीचे से कट किया हुआ है हमने, दोनों साइडों से ही इक्वल ही है। तिरछे से शेप में हम यहाँ पे बिल्कुल राउंड शेप के पास ही रखेंगे। एक पत्ती को ड्रॉ कर लेंगे, उसके बाद दरमियान वाली पत्ती को ड्रॉ करेंगे सेम उसी तरह ही, और उसके बाद तीसरी पत्ती हम इसके साइड में ड्रॉ कर लेंगे। अच्छा, पत्तियों के बीच में जो मैंने फासला रखा है वो एक सूत्र के मार्जिन से ही रखा है, ज़्यादा नहीं रखा, क्योंकि ऊपर से हमने अलग से जो ये कटिंग का मार्जिन है और ऊपर हमने जो एक्स्ट्रा चेपी बुकरम का मार्जिन छोड़ना है वो बाद में हम लाइन लगाएंगे। राउंड शेप में जो हमने लाइन लगानी है वो हाफ इंच की लगानी है और जो पत्तियों के दरमियान में जो हमने इसकी बाहर से आउटलाइन देनी है वो तकरीबन हाफ इंच में दो सूत्र का यानी कि मार्जिन रखना है, यानी कम रखना है दो सूत्र हमने। तो कुछ इस तरह से हम यहाँ पे सारी लाइनों को इस तरह से पत्तियों की शेप में ही बना के और सीधी स्लेट पे भी सेम हाफ इंच का ही निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमारे गले की ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई है आसान से तरीके के साथ। एक साइड से ही गले को हमने ड्राफ्ट किया है सारा और उसके बाद हम इसकी कर लेंगे कटिंग। कटिंग भी सेम इसी तरह ही होगी कि एक साइड से हम कटिंग करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले राउंड शेप को कट कर लिए। अब बाहर वाली जितनी भी एक्स्ट्रा चेपी बुकरम होगी उसको कट करके हम जिस जो हमने यानी कि लाइनें लगाई थी उसी के मुताबिक इसको निकाल देंगे और उसके बाद हम करेंगे इसकी अंदर से कटिंग कर लेंगे नेक लाइन की। तो ये दरमियान के स्लेट पे भी इस तरह से हम ये जो हमने यहाँ पे जॉइंट लेस लगानी उसको कट कर लेंगे। अब पत्तियों की शेप में से हम चेपी बुकरम को निकाल देंगे। तो डबल साइड में ही मैंने पकड़ा हुआ है आराम से, एक साइड से पत्ती कट करेंगे, दूसरी साइड से ऑटोमेटिक सेम उसी कटिंग पे ही हमारी आ जाएगी।
अब एक पत्ती को मैंने कट कर लिया, अब दरमियान वाली को कटिंग कर लेते हैं। तीनों पत्तियों को वन बाय वन करके कटिंग कर लेंगे और यहाँ तक हमारी इसकी ड्राफ्टिंग के बाद कटिंग कंप्लीट हो जाएगी नेकलाइन की। कटिंग करने के बाद इसकी फाइनल लुक देखिएगा, बहुत ही खूबसूरत और नीटनेस के साथ नेकलाइन हमारी कटिंग हो गई है। अगर आपकी कटिंग अच्छी है तो स्टिचिंग उतनी ही नीट आएगी और पेस्टिंग भी उतनी ही नीट आएगी ना। तो ये देख सकते हैं कटिंग नेकलाइन की बहुत ही खूबसूरत और नीटनेस के साथ इक्वल दोनों साइड से पत्तियों की शेप आ गई। अब इसको हम ना एक्स्ट्रा कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं नेकलाइन को, और जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा चेपे बुकरम के साथ साथ रखते तो नहीं, लेकिन तकरीबन हाफ इंच से थोड़ा सा कम मार्जिन रखते हुए इसको कटिंग कर लेंगे। अब मैंने तकरीबन एक सूत्र कम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ा है, कपड़े को कट कर दिया, पत्तियों में से भी सारी पत्तियों में से कपड़े को निकाल दिया था, बिल्कुल थोड़ा सा दो सूत्र के मार्जिन पे छोड़ दिया। अब एक पत्ती का कट करके मैं आप लोग को दिखा रही हूँ। इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए आराम से आप कटिंग कर सकते हैं। अब नोक पे भी डीप कट लगा लें और एक एक कट दरमियान में भी लगा लें ताकि कपड़े की फोल्डिंग में आसानी हो जाए। जब भी, भी हमें किसी भी गुलाई की शेप में कपड़े को यानी कि पेस्ट करना होता है वहाँ पे कट लगाने ज़रूरी हो जाते हैं। एक तो आप लोगों के साथ मैं ये वाली टिप्स शेयर करूँगी, और जहाँ पे देखिए ये कोने बन रहे हैं वहाँ पे भी डीप कट लगाएंगे तभी फोल्डिंग अच्छी आएगी। तो इस तरह से गुलाई वाली शेप पे लाजमी कट लगाया करें तो बहुत अच्छे तरीके के साथ इसकी पेस्टिंग हो जाती है। अब सबसे पहले एक पत्ती में हमने ग्लू लगाई और जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको हमने फोल्ड कर लिया। दूसरी साइड पे सेम इसी तरह ही करेंगे, ग्लू के ऊपर प्रेस लगाते जाएंगे और ग्लू ड्राई हो जाएगी तो आराम से हमारी पेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगी। इसी तरह से मैं सारी पत्तियों की फोल्डिंग कर लूँगी। पहले एक साइड से तीनों पत्तियों करूँगी, उसके बाद दूसरी साइड से फोल्ड कर लूँगी। तो देखिए एक साइड पे मैंने कर ली, दूसरी साइड पे भी करके दिखाती हूँ। अब ये छः की छः पत्तियों को मैंने अच्छे से एक्स्ट्रा कपड़े को फोल्ड कर लिया। अब हम गले की बाहर वाली साइड पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ा था उसको भी हम सेम इसी तरह ही फोल्ड कर लेते हैं। तो अब हमने गुलाई की साइड पे अच्छे से पेस्ट कर लिया था। अब पत्तियों वाली साइड पे जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ा था उसको भी अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। पहले हाफ पत्ती को एक साइड से फोल्ड करेंगे ग्लू लगा के, उसके बाद दूसरी साइड से कर लेंगे। तो अब ये स्लिट को भी कर लेते हैं। इस तरह से पूरे गले की हमने पेस्टिंग कंप्लीट कर लेनी है। पेस्टिंग के बाद हम इस पर करेंगे लेस जो फिल करनी है वो अच्छे से, वो भी हम ग्लू के साथ ही फिल करेंगे। तो यहाँ तक गले की नीटनेस देख सकते हैं। सारे एक्स्ट्रा कपड़े की मैंने फोल्डिंग कर ली, दरमियान की स्लिट का छोड़ा, इसको भी दरमियान से कट करेंगे। अब गले वाली साइड में मैंने छोटा सा एक कट का निशान लगाया, वहीं से स्लिट को काटते हुए पूरी के दरमियान से कटिंग कर ली ना। तो इस तरह से कटिंग करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़े का मार्जिन था दोनों साइडों पे इक्वल साइज़ में मैं फोल्ड कर दूंगी और नीचे से नोक के पास से मैंने डीप कट लगाए, वहाँ पे भी इसको अच्छे से फोल्ड कर लूँगी ताकि यहाँ से भी अच्छे से नीट आ जाए। तो अब इसमें सबसे पहले हम लगाएंगे ज्वाइंट लेस दरमियान में, क्योंकि दरमियान को पहले कंप्लीट करेंगे अच्छे से लेस लगा के, और उसके बाद हम पत्तियों में फिलिंग करेंगे लेस की ना। ग्लू लगाई और उल्टा रखते हुए लेस को इसके ऊपर अच्छे से फिक्स कर लिया। एक साइड से आउटलाइन को अच्छे से बिठाते हुए लगाई, उसके बाद दूसरी साइड से भी लगाते हुए मैंने प्रेस लगा ली। लेस को सेट करते हुए अच्छे से प्रेस लगाई। अब दरमियान की हमारी अच्छे से ज्वाइंट लेस लग चुकी। अब जो चौड़े वाली लेस थी उसके छोटे छोटे से हम पत्ती की साइज़ पे पीस कट करेंगे और ग्लू लगा के अच्छे से पेस्ट कर लेंगे। एक पत्ती मैंने पेस्ट कर ली है, दूसरी पत्ती की साइड पे अगर कपड़ा आ जाए उस एक्स्ट्रा को हम कटिंग कर देंगे। उसके बाद देखिए सारी पत्तियों मैंने इक्वल design को सेट करते हुए और अच्छे से पेस्टिंग कंप्लीट कर ली है। design को आपने ध्यान रखना है, जैसे पहली पत्ती पे आपने design को अच्छे से रखा होगा उसी तरह दूसरी पत्ती में भी सेम ही design आना चाहिए। तो मैंने design का अच्छे से ध्यान रखते हुए सारी पत्तियों में फिलिंग कर ली। अब जो हमने वन साइडेड लेस ली थी उसको हम गोल गले की गुलाई पे अच्छे से फिक्स कर लेंगे और पत्तियों की साइड पे भी। अब यहाँ तक लाते हुए मैंने कटिंग कर ली थी, दूसरी पत्ती के ऊपर मैंने अलग से लगाई थी। अब यहाँ पे कट नहीं करूँगी, सीधी स्लिट के साथ ही इसको लेस को लगा लेंगे। सिर्फ कट लगाया है छोटा सा मैंने आउटलाइन के ऊपर लेस की। तो अच्छे से यहाँ पे भी हम चौरस में इसकी नोक बना लेंगे। ग्लू के साथ काम करना आसान हो जाता है, ग्लू का इस्तेमाल लाजमी किया करें। अच्छा, नेक्स्ट वीडियो में मुझे काफ़ी सारे कमेंट आते हैं ग्लू के साथ लेस जब हम लगाते हैं तो वॉश के बाद वो ख़राब हो जाएगी। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में इसी के ऊपर बनाने वाली हूँ, जब आप लोगों को ये ग्लू के साथ नेकलाइन एक मैं बना के, काफ़ी सारे नेकलाइन मैंने आप लोगों के साथ शेयर की, वो मेरे पास ऑलरेडी हैं, मैं उसको वॉश करके दिखाऊँगी अच्छे से, अच्छे से लेस को वॉश करके दिखाऊंगी। आप देखिएगा बिल्कुल भी नहीं उतरेगी, आप लोग के सामने ही ये डेमो दूंगी मैं, आप वीडियो में लाजमी देखिएगा नेक्स्ट वीडियो मेरी, तो आप लोग का डाउट दूर हो जाएगा कि ग्लू के साथ जब हम काम करते हैं और वॉश के बाद वो ख़राब हो जाए तो बिल्कुल भी नहीं होगा। तो गले की देखिए लुक कितनी खूबसूरत आई है, अभी तक मैंने इस पर कोई सिलाई नहीं लगाई और लुक देखिए बहुत ही खूबसूरत आई है। अब सबसे पहले हम इस पर ज्वाइंट लेस के ऊपर एक सिलाई लगा लेते हैं, बाकी सारी सिलाई सिलाइयाँ हम शर्ट के ऊपर रखते हुए लगाएंगे, लेकिन एक दरमियान की लगा लेते हैं। तो लाजमी अगली वीडियो को फॉलो कीजिएगा और ज़रूर देखिएगा, मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी इसका डेमो के कैसे हम इसको वॉश करेंगे और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। जिनका भी डाउट होगा ग्लू के साथ लेस उतर जाएगी वॉश के बाद, वो दूर हो जाएगा इंशाल्लाह। मैं ज़रूर आप लोग साथ ये वीडियो शेयर करूँगी। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगली वीडियो देखने के लिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, वरना नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा आप लोगों को। तो अच्छा, उल्टी साइड में मैंने गले को पेस्ट करते हुए अच्छे से यहाँ पे ग्लू लगा के और दरमियान इसकी राउंड शेप की हमने सिलाई लगा ली है। अब उल्टी कमीज़ के ऊपर और गले को भी मैंने उल्टा ही रखा है, यानी जो गले का उल्टा साइड था वो ऊपर को आया सीधा, यानी उल्टी कमीज़ के साथ अटैच हो गया है। अब राउंड शेप में जो हमने सिलाई लगाई थी उसको कट लगा लिया, एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके और छोटे छोटे से हम कट लगा लेंगे। अब सीधा पलटते हुए प्रेस लगाएंगे, गला नीट हो गया। बैक जब मैंने फ्रंट साइड पे इसको पलटा है तो उस पर मैंने ग्लू लगाई है ताकि अच्छे से ये पेस्ट हो जाए अपनी जगह पे। सबसे पहले मैं राउंड शेप पे आउटलाइन के ऊपर सिलाई लगाऊंगी, फ्रंट वाली आउटलाइन है सबसे पहले, यहाँ गले की नीटनेस आ जाती है। उसके बाद देखिएगा ये, ये लाइन मैंने लगा ली सिलाई की। इसके बाद ये बाहर वाली जो लेस के साथ साथ हम सिलाई लगाएंगे। जिस शेप में हमने गले को कटिंग किया सेम उसी शेप में ही सारे गले पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो इससे हमारी ये बाहर वाली जो लेस हमने लगाई थी आउटलाइन के ऊपर ये अच्छे से यहाँ पे फिक्स हो जाएगी।
अब क्योंकि हमने सेंटर लेस पे ऑलरेडी पहले ही सिलाई लगाई हुई थी, अब बाकी सिर्फ इसमें पत्तियों की सिलाई रह गई है। और देखिए कितने आसान तरीके के साथ ही गला बन के तैयार हुआ है। बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। देखिए सिलाइयाँ मेरी कंप्लीट हो गया, पत्तियों की शेप पे भी लगा लेते हैं। अच्छा, इसमें मैंने प्रिंट वाला ही कपड़ा नेकलाइन का रखा है और प्रिंट वाली ही शर्ट है और लेसेस सिर्फ मैंने इसमें प्लेन कलर की यूज़ की, यानी अपोजिट कलर में। तो इसकी लुक देखिए कितनी खूबसूरत आई है। उससे पहले वाले जो design मैंने शेयर किए प्रिंटेड शर्ट के ऊपर प्लेन के साथ भी किए और प्लेन पे प्लेन के साथ भी मैंने आप लोगों को design बनाने बताए, दोनों फैब्रिक प्लेन पे भी मैंने आप लोगों को बनाने बताए। तो आइडिया मैं आप लोगों को सारे दे देती हूँ, जैसे भी आपकी शर्ट हो, आप कोई भी design बनाना हो तो इस बात की कोई मुश्किल नहीं कि आप आराम से वो design बना सकते हैं। तो इस तरह से देखिए पत्तियों की शेप पे भी सेम आउटलाइन पे मैंने सिलाई लगा ली और गला बन के तैयार हो गया। दो तीन सिलाइयों के साथ हमारा गला बन के तैयार हो गया। आसान से तरीके के साथ मैंने गला बनाना बताया। और भी आप लोग को इस तरह के नेक लाइन मैं आप लोग को नेक्स्ट भी बनाना सिखाऊंगी और कोई स्लीव्स पे design भी मैं आप लोग को लीव शेप का एक बनाना सिखाऊंगी, बहुत ही आसान है वो। तो वीडियो को फुल वॉच किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक। फिर आऊँगी एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।